बिहार के राजपाल, स्रिमान राजेंद्र अर्देकर जी, मुक्य मंत्री, स्रिमान नितिश कुमार जी, और भी सभी वरिष्ट नेता यहां बैठे हैं, मैं सब का नाम तो सबना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन पुराने सभी साथियों का आज मिलन, और मैं इतनी बड़ी तादाद में, आप सब अन्य महानुभाव जो यहां आएं, जनता जनारदन का मैं रदेश से अभिनादन करता हूँ, विश्व प्रसिद्ध सुर्य मंदीर, उमगेश्वरी माता और देव कुण्ड के इपवित्र भूमि के हम नमन करिथी, रहुनी सब के प्रणाम करी थी, भगवान बास करके कुरुपा रहुआ, सब पर बनल रहे, साथियों, अवरंगाबाद की धर्ती, अनेक स्वातंत्र से नानियों की जन्वस्तली है, कि बिहार, बिहार विभूती, अनुग्र नाराण सीजी जैसे महापुरुषों की जन्व भूमी है, कि आज उसी अवरंगाबाद की भूमी पर, बिहार के विकास का एक नया अध्याय लिखा जा रहा है, आज यहां करीब, साड़े 21,000 करोड रुपे की विकास परियोजनाओं का उद्गातन और स्विलान्यास हुआ है, इन परियोजनाओं में रोड इंफ्रासेक्टर से जुड़ी कई परियोजनाओं है, इनमें रेल इंफ्रासेक्टर से जुड़े काम भी है, और इनमें आधुनिक बिहार की मजबुत जलग भी है, आज यहाँ आमस दर्भंगा फोर लेंड कोरिडोर का स्विलान्यास हुआ है, आज ही दानापूर बेटा फोर लेंड एलिवेटेड रोड का स्विलान्यास भी हुआ है, पट्ना रिंग रोड के सेरपूर से दिगवारा खन का स्विलान्यास भी हुआ है, और यही एंडिये की पहचान है, हम काम की शुरुआद भी करते हैं, काम पूरा भी करते हैं और हम ही उसे जनता जनाजन को समर्पिद भी करते हैं, यह मोदी की गारंटी है, यही मोदी के गारंटी है, आज भी भोजपुर जिले में आरा बाइपास रेलाइन की नीव भी रखी गई है, आज नमामी गंगय अभियान के तहद भी बिहार को बारा परियोजनाओं के सौगात मिली है, मुझे पता है कि बिहार के लोग और खास कर रावरंगाबाद के मेरे भाई बेन, बनारस कोलकता एक्ष्प्रेस वे का भी इंतजार कर रहे हैं, इस एक्ष्प्रेस वे से यूपी भी केवल कुछ गंटों की दिरूपर रहेगा, और कुछ गंटे में ही कोलकता भी पहुँच जाएंगे, और यही NDA के काम करने का तरीका है, बिहार में विकास की ये ज़ंगा बहने जा रही है, मैं इसके लिए आप सभी को बिहार वास्यों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, आज बिहार की धर्ती पर मेरा आना कई माईनों में खास है, अभी कुछ दिन पहले ही बिहार के गवरों करपुरी ठाकोर जी को देश ने भारत रत्न दिया है, ये सम्मान पूरे बिहार का सम्मान है, ये सम्मान समुच्चे बिहार के सम्मान है, अभी कुछ दिन पहले अयोध्या में राम लला के भग्व मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा भी हुई है, अयोध्या में राम लला भी राजमार वो ये हैं, तो स्वाब आविक है कि सबसे ज़्यादा खुशी माता सीता की धर्ती पर ही मनाई जाएगी, राम लला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर, बिहार जिस आनन्द में डुआ, बिहार के लोगों ने जता हुट्सव मनाया, राम लला को जो उपहार बेजे, मैं वो खुशी आप से साजहा करने आया, और इसके साथ ही, बिहार ने एक बार फिर, डबल एंजिन के रप्तार भी पकड़ लिये है, इसलिए बिहार इस समय पूरे उच्छा में भी है, और आत्म विश्वास से भी बड़ा हुआ है, मैं उच्छा मेरे सामने इतनी बड़ी संख्या में मोजूद, माताए, बैने, नवजवान और जहाँ पर मेरी नजर पहुच रही है, उच्छा उमंग से भरे, आप लोग इतनी बड़ी तादाद में आसिरवाद देने आये हैं। आपके चहरों की चमक बिहार को लूटने का सपना देखने वालों के चहरों पर हवाईया उड़ा रही है। साथियों, NDA की शक्ती बढ़ने के बाद, बिहार में परिवारवादी राजनिती हाशिये पर जाने लगी है। परिवारवादी राजनिती की एक और विडमना है। माबाप से बिरासत में पार्टी और कुर्सी तो मिल जाती है। लेकिन माबाप की सरकारों के काम का एक बार भी जिक्र करने की हिम्मत नहीं पड़ती है। ये हैं परिवारवादी पार्टीों की हालब। मैंने तो सुना है कि इनकी पार्टी के बड़े बिड़े नेता भी। इस बार बिहार में लोग सभा का चुनाव लरने के लिए तैयार ही नहीं हो रहे हैं। और मैंने तो पार्लमेंट में कहा था कि सब भाग रहे हैं। अपने देखा होगा। अब लोग सभागा चुनाव लरना नहीं चाहते हैं। राजसभा की सीटे खुज रहे हैं लोग। जनता साथ देने को तार नहीं है। और यह हैं आपके विश्वास। आपका उच्छा। आपके संकल्प की ताकर। मोदी इसी विश्वास के लिए बिहार की जनता को दन्यवास करने के लिए आया है। साथियों एक दिन में इतने व्यापक सर पर विकास का ये आंदोलन इसका गवा है कि डबल इंजिन सरकार में बढलाव कितनी तेजी से होता है। आज जो सडक और हाइवे से जुड़े काम हुए हैं उनसे बिहार के अनेक जिनों की तस्वीर बदलने जा रही है। गया जहानाबाच, नालंदा, पतना, वैशाली, समस्तिपूर और दरभंगा के लोगों को आधुनिक यातायात का अभूत्पुर्व अनुभव मिलेगा। इसी तरह बोद गया, विश्णुपत, राजगीर, नालंदा, वैशाली, पावापुरी, पोखर और जहानाबाद में नागार जुन की गुफाओं तक कर पहुंतना भी आसान हो जाएगा। बिहार के सभी शहर, तीलफ और परेटन की अपार संभावनाओं से जुड़े हुए। दरभंगा एरपोर्ट और बीटंग में बनने वाले नए एरपोर्ट भी इस नए रोड इन्फा सक्टर से जुड़ेंगे। इससे बहार से आने वाले लोगों के लिए भी आसानी होगी। साथियों, एक वो दोर था जब बिहार के ही लोग अपने ही गरों से निकलने में डरते थे। एक ये दोर है जब बिहार में परियतन की संभावनाए विक्सित हो रही है। बिहार को बंदे भारत और अमरत भारत जैसी आदुनिक ट्रेने मिली अमरत स्टेशनों का विकास किया जा रहा है। बिहार में जब पूराना दोर था राज्य को अशांती और सुरक्षा और आतं की आग में जौक दिया गया था। बिहार के युवाओं को प्रदेश छोड़कर पलायन करना पड़ा। और एक आज का दोर है जब हम युवाओं का स्किल डेवलप्मेंट करके उनका काउशल विकास कर रहे हैं। बिहार के हस्त सिल्प को बढ़ावा देने के लिए हमने 200 करोड रुपिय की लागत से बनने वाले एकता मोल की नीव रखी है। इन नए बिहार की नई दिशा है। ये बिहार की सकारत मक्त सोच है। ये इस बात की गारंटी है कि बिहार को हम वापस पुराने उस दौर में नहीं जाने देंगे। साथियों बिहार आगे बढ़ेगा। जब बिहार का गरीब आगे बढ़ेगा। बिहार तब बे आगे बढ़ता ही जब बिहार के गरीब आगे बढ़ता है। इसलिए हमारी सरकार देश के हर गरीब आदिवासी दलीत बंचीत का सामर्तब बढाने में जुटी है। बिहार के लगबग नव करोर लाभारतियों को पी-एम गरीब कल्यान योजना का लाब मिल रहा है। बिहार में उजवला योजना के तहट लगबग एक करोर चहतिक महिलाओं को मुप्त गैस कनेक्शन दिया गया है। बिहार के करीब 90 लाग किसानों को पी-एम किसान सम्मान निजी का लाब मिल रहा है। इन किसानों के बैंक खातों में 22,000 करोर रुपिय से अधिक ट्रांसफर किये गए हैं। पांच वर्ष पहले तक बिहार के गाउं में सिरफ दो प्रतिशत गरों तक नल से जल पहुंच रहा था। आज यहां के 90 प्रतिशत से ज़्यादा गरों तक नल से जल पहुंच रहा है। बिहार में 80 लाग से ज़्यादा आईश्मान कारदारक है। जिने 5 लाग रुपिय तक मुप्त इलाज की गारंटी मिली है। हमारी सरकार दसकों से ठप पड़े उत्तर कोयल जलाशाय इस परियोजना को जल पुरा करने के लिए भी प्रतिबद्ध है। इस जलाशाय से बिहार जारखन के चार जिलों में एक लाग हैक्टर खेतों की सीचाई के लिए पानी मिलने लगेगा। साथियों बिहार का विकास ये मोदी की गारंटी है। बिहार में सामती और कानून विवस्ता का राट ये मोदी की गारंटी है। बिहार में बहन बेटियों को अधिकार ये मोदी की गारंटी है। तीसरे तम में हमारी सरकार इनी गारंटीों को पुरा करने और विक्सित बिहार बनाने के लिए काम करने के लिए संकल्प बद्द है। आप सभी को एक बार बहुत बहुत बदाई। आज विकास का उत्सव है। मैं आप सबसे अगरे करता हूँ अपना मुबाइल फोन निकालिए। उसकी फ्लेश लाइट चालू किजिए। आपके सबके मुबाइल की फ्लेश लाइट चालू किजिए। ये विकास का उच्छों मनाएं, सब दूर, जो दूर दूर है वो भी करें, हर कोई अपना मुबाइल पॉन बाहर निकाले, ये विकास का उच्छों मनाएं, मेरे साथ बोलिये भारत माता की, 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 भारत बह झाल झाल